सुप्रभात बच्चों, ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का पुनः स्वागत है। आज हम कक्षा पाँचवीं के हिंदी पाठ्य पुस्तक रिमझिम का पाठ अट्ठारह, Chunaoti Himalya Ki का भाग दो पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, इसके पहले भाग में हम सबने जाना कि जवाहरलाल जी अपने भाई किशन और कुली इन सभी के साथ अमरनाथ की यात्रा पर निकल पड़े हैं, जो मातायान से आठ मील की दूरी पर है। लेकिन वहाँ बर्फ़ के बड़े बड़े पहाड़ हैं और चारों तरफ बर्फ़ की चादर फैली हुई है और हरियाली का तो नामो निशान नहीं है। तो चलिए बच्चों, इस बर्फीले यात्रा में हम सब आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं पाठ अठारह, Chunaoti Himalya Ki. प्रकृति की कैसी मनोहर छटा थी, आँखों और मन को तरोताज़ा कर गई। बस एक झलक दिखाकर बर्फ के धुंधलके में ओझल हो गई। दिन के बारह बजने वाले थे। बच्चों, जैसे जैसे वे लोग आगे बढ़ते जा रहे थे, वैसे ही प्रकृति का सुंदर और मनोहर दृश्य उन सबके मन को तरोताज़ा कर दे रही थी। मनोहर मतलब मन को भाने वाली या सुंदर दृश्य, जो कि बर्फ़ के जो धुंधलके में ठंड में जैसे धुंध छा जाता है, उसी प्रकार से वहाँ पर भी बर्फ़ के धुंध, बर्फ़ की ठंडी से धुंध जमा हुआ था, जिससे वे सारे दृश्य ओझल हो जा रहे थे। ओझल मतलब छिप जा रहे थे, लुप्त हो जा रहे थे। और अभी वो लोग सुबह से ही निकले थे और अभी दिन के बारह बजने वाले थे। सुबह चार बजे से वे लोग लगातार चढ़ाई कर रहे थे। शायद सोलह हजार फीट की ऊंचाई पर होंगे इस वक्त, अमरनाथ से भी ऊपर। पर अमरनाथ की गुफा का दूर दूर तक पता नहीं था। इस पर भी जवाहरलाल की चाल में न ढीलापन था, न बदन में सुस्ती। बच्चों, वे सभी चार बजे से निकले थे, बहुत सुबह से निकले हुए थे और वे लोग कम से कम सोलह हजार फीट की ऊंचाई पर हो थे। वो लोग इस वक्त अमरनाथ से से भी ऊपर थे उन लोग। पर वो लोग अभी तक अमरनाथ की गुफा का दूर दूर तक उनको पता नहीं था, मतलब कि वे उसके आसपास नहीं पहुंच पाए थे। और जो जवाहरलाल जी थे, वे उनकी बदन में बिल्कुल सुस्ती नहीं थी, बिल्कुल उनकी चाल जो थी बहुत ही तेज़ी से थी और अच्छे से चल रहे थे, मतलब उत्साहित होकर के वो लोग चल रहे थे। बदन मतलब शरीर या तन।
हिमालय ने चुनौती जो दी थी, निर्गम पथ पार करने का उत्साह उन्हें आगे खींच रहा था। शाब, लौट चलिए, वापस कैंप में पहुँचते पहुँचते दिन ढल जाएगा, एक कुली ने कहा। लेकिन अभी तो अमरनाथ पहुँचे नहीं। जवाहरलाल को लौटने का विचार पसंद नहीं आया। वह तो दूर बर्फ़ के उस मैदान के पार है, किशन बीच में बोल पड़ा। बच्चों, वे रास्ता जो था बहुत ही निर्गम, अर्थात ऐसा रास्ता था जिस पर कोई नहीं जाता था, बहुत ही कठिन रास्ता था। तब जो कुली था वो बोलता है कि साहब वापस लौट जाइए, क्योंकि अभी तो हम पहुँचे भी नहीं हैं और अगर हम कैंप लौटते हैं तो दिन ढल जाएगा और फिर जो रास्ता है वो बहुत कठिनाई से भरा हुआ है। जवाहरलाल जी को लौटने का विचार बिल्कुल मन नहीं था, उनका विचार पसंद नहीं आया उनको और वे बोलते हैं कि लेकिन अभी तो हम अमरनाथ पहुँचे भी नहीं हैं, क्योंकि उनको वहाँ जाने की बहुत इच्छा थी। वह तो दूर बर्फ़ के उस मैदान के पार है। किशन उनको बताता है कि जो अमरनाथ है वह बर्फ़ के मैदान के उस पार है। बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी को ये लेख बहुत पसंद आया होगा। इस लेख के लेखिका हैं सुरेखा पणदीकर। वीडियो को ध्यान से देखें व समझें, पाठ का पठन भी करें और इससे संबंधित प्रश्नोत्तर आपको भेजे जाएंगे, जिसे आप अपने कॉपी में स्वच्छ अक्षरों में लिखेंगे। धन्यवाद बच्चों।